हेलो दोस्तों, मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के राजनीतिक भविष्य को लेकर हर तरफ से अटकलें लगाई जा रही थीं कि आने वाले लोकसभा चुनाव के बाद उन्हें केंद्र में बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। आपको बता दें, शिवराज सिंह चौहान का राजनीतिक भविष्य अब दिल्ली में ही होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि सूत्रों की माने तो शिवराज सिंह चौहान को केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल होने को पीएम मोदी का फोन पहुंच चुका है और शिवराज सिंह चौहान को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ में बैठने का मौका मिल सकता है। वह मध्य प्रदेश के पहले ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने सर्वाधिक समय तक मुख्यमंत्री पद का कार्यभार संभाला है। राजनीति में कदम रखने से पहले उन्होंने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में कार्यकर्ता के रूप में कार्य किया था। शिवराज चौहान छह बार विदिशा सीट से सांसद है, जहां से कभी पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और विदेश मंत्री सुषमा स्वराज जैसे नेता सांसद थे। प्रदेश में मुख्यमंत्री पद का दायित्व संभालने से पहले शिवराज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और भाजयुमो के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रह चुके हैं। आपको बता दें, विधानसभा चुनाव में बीजेपी की प्रचंड जीत के बाद मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान की जगह प्रदेश की कमान मोहन यादव को हाथ में सौंपी गई थी। तभी से शिवराज के राजनीतिक भविष्य को लेकर चर्चाएं तेज हो गई थीं। आपको बता दें, अब तक ज्योतिरादित्य सिंधिया और शिवराज सिंह चौहान को ही मोदी मंत्रिमंडल में शामिल होने के लिए कॉल आया है। दोस्तों, शिवराज सिंह चौहान ने विदिशा लोकसभा सीट से ऐतिहासिक जीत दर्ज की है। यहां उन्होंने कांग्रेस प्रत्याशी प्रताप भानु शर्मा को करीब आठ लाख से अधिक वोटों से चुनाव हराया है। आपको बता दें, एक तरफ जहां देश भर में दिग्गज नेता महज एक से दो लाख वोटों से चुनाव जीतने में सफल हो पाए, वहीं शिवराज सिंह चौहान की प्रचंड जीत की चर्चा पूरे देश भर में है। लोकसभा चुनाव में विदिशा से छठवीं बार सांसद चुने गए शिवराज सिंह चौहान प्रदेश में भाजपा के सबसे कद्दावर नेता हैं।